नमस्कार दोस्तों, मैं Yogesh, biology with Yogesh में आपका स्वागत करता हूं। चलिए, जैसा कि नीट का पेपर डन हो चुका है, वही नीट के पेपर को आज हम जो बॉटनी वाला सेक्शन है, आज इस वीडियो के द्वारा बॉटनी वाला जो सारा सेक्शन है उसको विद सॉल्यूशन कंप्लीट करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ये जो पेपर है उसका कोड है एस फाइव। तो चलिए शुरू करते हैं। एक सौ एक नंबर वाला क्वेश्चन देखते हैं। Which one of the following statement is not true regarding gel electrophoresis. यानी जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस जो एक बायोटेक्निक में एक मशीनरी होती है जिसमें हम टेक्निक यूज़ करते हैं। तो चलिए इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन देख लेते हैं और ये पूछ रहा है कि नॉट ट्रू, ठीक है। चलिए देखते हैं नॉट ट्रू यानी कि कौन सा ट्रू नहीं है। तो यहाँ पर आप ऑप्शन थर्ड देखिए लिखा हुआ, the process of extraction of separation DNA strands from gel is called elution. यानी कि ऐसे प्रोसेस को जिसमें अलग करते हैं हम डीएनए को या डीएनए के स्ट्रैंड को from the gel is called elution. ये ठीक है, ये ये तो सही है। Separation of DNA fragment are stained by using ethidium bromide, ये भी सही है। Bright orange coloured band of DNA can be observed in the gel when exposed to ultraviolet light. इसके बाद फिर क्या पहला ऑप्शन क्या दिया हुआ, the presence of chromage chromogenic substrate gives blue coloured DNA band on gel. देखो जो बैंड आता है वो जेल पर नहीं दिखता, ठीक है, इसीलिए इसका जो ऑप्शन इनकरेक्ट होगा वो कौन सा होगा, पहला ऑप्शन इनकरेक्ट होगा, तो पहला ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Given below are two statement, statement wise question दिया हुआ है। Mendel studied seven pair of contrasting traits in pea plant and propose the law of inheritance. ये तो सही है, स्टेटमेंट फर्स्ट सही है। Second statement, seven characters examined by Mendel in his experiment on pea plant were seed shape, seed shape में ये एक करेक्टर था इसका, colour, flower colour, pod shape, colour, flower position and stem height, यानी ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है, ठीक है, क्योंकि ये मेंडल्स लॉ में उसने सात करेक्टर लिए थे किसके, पाइसम सटाइवम यानी मटर के पौधे में, तो ये सातों के सातों करेक्टर यहाँ पर दिए हुए हैं, यानी कि जो इस क्वेश्चन का आंसर होगा वो कौन सा होगा, both statement first and second are correct, तो तीसरा आंसर सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following is incorrectly match, कौन सा गलत मैच है ये बताना है। तो चलिए देखते हैं। पोरफायरा, फ्लोरिडियन स्टार्च, वॉल्वॉक्स स्टार्च सही है, एक्टोकॉर्पस, फ्लूकोजेंथीन, Ulothrix mannitol, ये गलत है। मैनिटोल जो होता है वो ब्राउन एल्गा यानी जो फियोफाइसी है उसके अंतर्गत आता है, जबकि यूलोथ्रिक्स क्या है, एक ग्रीन एल्गा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, तो फोर्थ करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला है X zero type sex determination can be found, ये हेट्रो, हेट्रो जीनोटाइप टाइप का क्या है, सेक्स डिटर्मिनेशन, ये किसमें मिलता है, ये मिलता है आपका ग्रासहॉपर में, ठीक है। ये इसका पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। The appearance of recombination nodules, recombination कहाँ होता है, ये तो सिंपल है, और पूछ कहाँ रहा है, on homologous chromosome during meiosis. Meiosis में रिकॉम्बिनेशन कब होता है, तो ये तो सिंपल है, जब क्रॉसिंग ओवर होता है उस टाइम पे क्या देखने को मिलता है, रिकॉम्बिनेशन, तो पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, 106, which of the following is not method of ex situ conservation. Ex situ conservation क्या होता है, यानी कि कहीं से भी किसी भी ऑर्गेनिज्म को ला के क्या कर रहे हो आप, उसको अपने अकॉर्डिंग एनवायरनमेंट को क्रिएट करके वहां पर उसको कंजर्व कर रहे हो, ठीक। ये हो गया एक्स सीटू कंजर्वेशन। और पूछ क्या रहा है, नॉट, जो कि नहीं है, तो micro propagation, cryo preservation, in vitro fertilization और national park. National park is a in situ conservation. यहाँ पर क्या होता है, नेचुरली जो वहाँ का जो एनवायरनमेंट है जिसमें वहाँ पर फ्लोरा एंड फाउना यानी एनिमल्स और प्लांट्स जितने भी होंगे वो वहीं के वहीं पर कंजर्वेशन कर रहे होंगे। तो यही इसका नॉट पूछा है, तो यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, fourth is correct. 107, identify the incorrect statement. Incorrect statement बताना है रिलेशन पॉलिनेशन, पॉलिनेशन के रिलेटेड में। तो चलिए पहला क्या कह रहा है, flower produce four odour to attract flies and beetles to get pollinated, ये सही है, ठीक। Moths and butterflies are most dominant pollination agent among insect, नहीं, इंसेक्ट में मॉथ्स और बटरफ्लाई ही अकेले मोस्ट डोमिनेटेड पॉलिनेटिंग एजेंट नहीं होते, और भी होते हैं। अगला स्टेटमेंट क्या लिखा हुआ, पूछ क्या रहा है, incorrect. Pollination by water is quite rare in flowering plant, ये भी ठीक है। Pollination by wind is more common amongst abiotic pollination, ये भी ठीक है। तो जो इनकरेक्ट बताना है तो वो कौन सा है, टू इज इनकरेक्ट ऑप्शन. अगला क्वेश्चन देखते हैं, given below are two statement, दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं। The primary CO two acceptor in C four plant is photo phosphoenol pyruvate यानी PEP and is found in the mesophyll cell. सही बात है, जो सी फोर साइकिल होती है उसमें मीजोफिल सेल में ही फर्स्ट कार्बन डाइऑक्साइड का जो एक्सेप्टर है वो कौन होता है? पीईपी, फॉस्फोइनॉल पायरुवेट। और वहां पर कौन सा एंजाइम लगता है? फॉस्फोइनॉल पायरुवेज एंजाइम वहां पर यूज किया जाता है। तो ये पहला स्टेटमेंट करेक्ट है। अगला statement, mesophyll cell of C four plant lack rubisco. Rubisco नहीं पाया जाता, वहां पर कौन सा एंजाइम पाया जाता है? पेपकेज, पेपकेज एंजाइम पाया जाता है कहां पर? मीजोफिल में। तो ये वाला स्टेटमेंट भी करेक्ट है, यानी कि यहाँ पे क्या हुआ, statement first is correct but statement is incorrect, statement first is incorrect but statement, both statement first and second are correct, तो तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। The old tree the greater part of secondary xylem is a dark brown and resistant to insect attack due to. जो सेकेंडरी जाइलम है जो डार्क ब्राउन हो जाता है और रेजिस्ट करता है इंसेक्ट अटैक के रिगार्डिंग, इसके अकॉर्डिंग बताना है। तो secretion of secondary metabolites and their deposition in the lumen of vessel, ये करेक्ट है। ठीक, ये वाला स्टेटमेंट करेक्ट है। Deposition of organic compound like tannin and resin in the central layer of the stem. आपने एक टर्म सुना होगा जिसमें हम पढ़ते थे हार्डवुड और सैपवुड। ठीक, तो जो हार्डवुड है उसमें सेंटर की तरफ क्या हो जाता है, डिपोजिशन होने लगता है टेनिन और रेजिन का, जिससे कि क्या होता है वहाँ का ट्रांसपोर्टेशन रुक जाता है। तो ये ए और बी ऑप्शन क्या हो गए, करेक्ट हो गए। और पूछा क्या है इन्होंने, नीचे देखते हैं, the correct answer from the option below. तो करेक्ट ऑप्शन बताना है, ए बी इज करेक्ट है। तो यहाँ देखिए तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। चलिए 109, अब इसके बाद देखते हैं 110। Which one of the following produce nitrogen fixing nodule on root of Alnus? Alnus plant में जो नाइट्रोजन फिक्सेशन कराता है उसका नाम है कौन, फ्रैंकिया। जबकि जो राइजोबियम होता है वो लेग्यूमिनस प्लांट में, यानी कि जो दालें होती हैं उनमें देखने को मिलता है। तो इसका आंसर होगा Frankia. Given below two statement. First statement, decomposition is a process in which the detritus is degraded into the simpler substance by microbes. ये सही है। Decomposition is faster if the detritus is rich in lignin and chitin. इसका कोई मतलब नहीं है, ना, ना ही इसका कोई मीन है। डिकम्पोजिशन करने के लिए लिग्निन और काइटिन की जरूरत नहीं है। जो डिकम्पोजिशन होता है वो कौन करता है, एक तो फंजाई और एक कौन करता है, बैक्टीरिया। तो यहाँ पर इनका कोई मतलब नहीं, यानी इस फर्स्ट स्टेटमेंट तो करेक्ट है लेकिन सेकंड क्या है, गलत है। तो स्टेटमेंट फर्स्ट correct but statement second is incorrect, यानी कि पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, habitat loss, fragment, habitat loss, fragmentation, over exploitation, alien species invasion and coexistence are causes for. तो यहाँ पर क्या होगा, हैबिटेट लॉस हो रहा है और फ्रेगमेंटेशन भी हो रहा है और ओवर एक्सप्लॉइटेशन, बहुत ज़्यादा भीड़ बढ़ रही है, तो क्या देखने को मिलेगा, बायोडाइवर्सिटी क्या होगी, लॉस हो जाएगी। ठीक, तो इसका ए या फर्स्ट वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाइड्रोकोलाइट कैरेजिन, ये आपको पता होगा जो कैरेजिन होता है ये रोडोफाइसी यानी कि जो रेड एल्गा होता है उसमें पाया जाता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, रोडोफाइसी यानी कि रेड एल्गा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Girdling experiment was performed by plant physiologist to identify the plant tissue through which, किसके द्वारा करते हैं, four bath, water and food transportation, osmosis observe, water transportation, food transportation. तो ये किस लिए किया जाता है, वाटर ट्रांसपोर्टेशन के लिए, तो तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। द फ्लावर आर जाइगोमॉर्फिक, जो जाइगोमॉर्फिक फ्लावर हैं यानी कि अगर इनको क्या किया जाए, कहीं से भी काटा जाए इक्वल हाफ्स में कोई भी फ्लावर में, तो ये, ये कैसे देखने को मिलेंगे, ये मिरर इमेज नहीं होंगे। तो जैसे कि कौन सा, कौन कौन सा होता है, एक तो कैसिया होता है और गुलमोहर होता है, तो ये बी एंड सी करेक्ट होगा। तो किसमें है, B and C fourth option में आ रहा है, तो ये फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Which one of the following is not true regarding the release of energy during ATP synthesis through the chemiosmosis? Chemiosmosis theory, इसमें क्या देखने को मिलेगा, movement of proton across the membrane to the stroma, ये तो सही है। कहाँ से कहाँ जाता है, मेम्ब्रेन की जो स्पेस होती है वहाँ से कहाँ जाता है, प्रोटॉन कहाँ जाता है, स्ट्रोमा में चला जाता है। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट ठीक है। इसके बाद अगला statement, reduction of NADP to NADPH2 on the stroma side of the membrane, ये भी सही है। ब्रेकडाउन ऑफ प्रोटॉन ग्रेडियंट, यही, ये भी करेक्ट है, प्रोटॉन ग्रेडियंट का ब्रेकडाउन किया जाता है। अच्छा, पूछा क्या है इन्होंने, नॉट ट्रू, गलत बताना है। तो ब्रेकडाउन ऑफ इलेक्ट्रॉन ग्रेडियंट नहीं होता है, वहां पर क्या होता है, प्रोटॉन का ट्रांसफॉर्मेशन होता है स्ट्रोमा की तरफ, तभी क्या होता है, एटीपी जनरेशन होता है। उसी को कीमो ऑस्मोटिक थ्योरी के नाम से भी जानते हैं, एटीपी जनरेशन थ्योरी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। The device which can remove particulate matter present in the exhaust from thermal power plant is, इसका जो करेक्ट आंसर है वो है इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेशन मैकेनिज्म। ठीक है, तो एक करेक्ट हो जाएगा इसका। अगला देखते हैं, given below are two statement on is labelled as. पहला एसर्शन लिखा हुआ है and the other is labelled as a reason. Assertion क्या दिया हुआ है? पॉलीमरेज चेन रिएक्शन यानी PCR is used in DNA amplification, ये सही है। The ampicillin resistance gene is used as a selectable marker to check transformation. तो यहाँ पर ऑप्शन देख लेते हैं। पहला स्टेटमेंट तो सही दिया हुआ है, A is correct but R is not correct, ये वाला भी सही दिया हुआ है। एम्पीसिलिन रेजिस्टेंस जीन का यूज किया जाता है सेलेक्टेबल मार्कर जो कि चेक करता है ट्रांसफॉर्मेशन। तो A is correct but R is correct, अच्छा ए इनकरेक्ट तो ये तो नहीं होगा। यहाँ पर आर नॉट करेक्ट दिया हो तो ये भी नहीं होगा। Both A and R correct and R is the correct explanation of A, नहीं ये ए की एक्सप्लेनेशन को करेक्ट नहीं कर रहा है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? Both A and R correct but R is not correct explanation of A, तो फोर्थ इज करेक्ट ऑप्शन. चलिए ये हो गया। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which one of the following plant does not show not show plasticity. Plasticity क्या कहलाता है? अलग अलग एनवायरनमेंट में एक ही प्लांट में अलग अलग पत्तियों के शेप देखने को मिलेंगे। तो इसमें कौन कौन से एग्जाम्पल आते हैं? बटर कप आ जाता है, कॉटन भी आ जाता है, कोरिएंडर भी आ जाता है, लेकिन मेज में देखने को मिलता। मेज में चाहे एम्ब्रियो की बात करें चाहे अडल्ट फेस की बात करें तो इनमें एक जैसी ही पत्तियां देखने को मिलेंगी। तो इसका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? मेज करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा क्योंकि नॉट पूछा है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है the process of translation of mRNA to protein. Translation of mRNA protein बनाने के लिए begin as soon as, begin कहाँ से स्टार्ट होगा? तो देखो the small subunit of ribosome encountered mRNA. सबसे पहले क्या होता है ट्रांसलेशन में, जो राइबोसोम की जो स्मॉल सब यूनिट होती है ये कहाँ पहुंच जाती है? एमआरएनए के पास। उसके बाद फिर आता है लार्ज सब यूनिट ऑफ राइबोसोम। तो पहला स्टार्टिंग कहाँ से होगा? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा थर्ड ऑप्शन करेक्ट। अगला दिया हुआ read the following statement and choose the set of correct. Correct बताना है। तो you euchromatin is loosely packed chromatin, ये सही बात है। हेट्रोक्रोमेटिन इज ट्रांसक्रिप्शनली एक्टिव, नहीं ये गलत है। हेट्रोक्रोमेटिन कैसा होता है? कंडेंस होता है, इसीलिए यहाँ पे ये ट्रांसक्रिप्शनली एक्टिव नहीं होगा, इनएक्टिव होगा। Histone octamer is wrapped by the negatively charged ion या नेगेटिवली चार्ज्ड डीएनए न्यूक्लियोसोम, ये एकदम करेक्ट है। डीएनए में होता है फॉस्फेट और डीएनए में फॉस्फेट जो होता है वो नेगेटिवली चार्ज होता है, इसी वजह से जो हिस्टोन ऑक्टामर होगा वो पॉजिटिव होता है, क्योंकि वहाँ पर कैसा होता है, बेसिक अमाइनो एसिड होते हैं, जिससे कि वो पॉजिटिव और नेगेटिव डीएनए के साथ क्या करता है, इंट्रैक्शन करके अट्रैक्ट करके क्या हो जाता है, रैप हो जाता है। तो ये करेक्ट होगा। Histone are rich in lysine and arginine, ये अभी बताया। हिस्टीन जो आपका हिस्टोन प्रोटीन होगा उसमें क्या पाए जाएंगे, बेसिक अमाइनो एसिड, जैसे कि आर्जिनिन और लाइसिन, और जो कि पॉजिटिवली चार्ज होते हैं, इसी वजह से डीएनए से क्या हो जाता है, ये अट्रैक्ट कर जाता है, बाइंड कर जाता है। तो ये भी करेक्ट होगा। A typical nucleosome contain 4000 base pair of DNA helix. तो यहाँ पर ऑप्शन कौन कौन से करेक्ट हो गए, ए, सी और डी। ए सी डी कौन सा ऑप्शन करेक्ट निकल रहा है, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट निकल रहा है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Read the following statement about the vascular bundle. Vascular bundle के लिए बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। In roots xylem and phloem in vascular bundle are arranged in alternative manner along with different radius, ये करेक्ट ऑप्शन है। अगला कह रहा है conjoint closed vascular bundle do not possess cambium, सही बात है, क्लोज्ड वैस्कुलर बंडल में कोई भी कैम्बियम नहीं पाई जाती, ये करेक्ट है। In open vascular bundle cambium is present in between xylem and phloem, ये करेक्ट स्टेटमेंट है, क्योंकि जो ओपन वैस्कुलर बंडल होता है वहां पर क्या देखने को मिलता है, बीच में कैम्बियम रिंग देखने को मिलती है जो कि जाइलम फ्लोएम के बीच में होती है। अगला ऑप्शन है the vascular bundle of dicotyledon यानी dicot stem possess endarch protoxylem, ये भी करेक्ट है। जो प्रोटोजाइलम होता है वो अंदर की तरफ होता है, इसलिए इसको क्या कहते हैं, एंडार्क प्रोटोजाइलम, ये करेक्ट ऑप्शन है। अगला है in monocotyledon root usually there are more than six xylem bundle present, तो ये भी करेक्ट ऑप्शन है। जैसे कि मोनोकोटिलेडन में अगर हम देखें तो वहाँ पर स्कैटर्ड वैस्कुलर बंडल देखने को मिलते हैं, वो भी बहुत ज़्यादा होते हैं, छः से सात से भी ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर सारे स्टेटमेंट करेक्ट हैं। अब ऑप्शन देख लीजिए ए बी, तो यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है ये ज़्यादा बेस्ट दिख रहा है। वैसे इस वाले में आपको बोनस मार्क्स मिलेगा क्योंकि यहाँ पर सारे स्टेटमेंट करेक्ट हैं। तो इसके अकॉर्डिंग जो बेस्ट आंसर होगा वो कौन सा होगा, ए बी सी डी, ये करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Exoskeleton of arthropods is compact. Arthropod में जैसे कि कॉकरोच देखोगे तो कॉकरोच के ऊपर हार्ड स्केलेटन पाया जाता है, वो किसका बना होता है, वो बना होता है काइटिन का, और काइटिन क्या, polysaccharide. What is net, what is the net gain of ATP when each molecule of glucose is converted into the two molecule of pyruvic acid? एक ग्लूकोज जब कन्वर्ट करते हैं यानी कि ग्लाइकोलाइसिस साइकिल चलाते हैं तो, तो टू पायरुविक एसिड बनते हैं। तो वहां पर नेट गेन पूछ रहा है, यानी कि चार एटीपी का जनरेशन होता है लेकिन दो खर्च कर देता है, तो नेट गेन कितना हुआ, टू एटीपी का गेन हुआ। तो यहाँ आंसर क्या हो जाएगा, पहला option correct.
Which of the following is not observe during apoplast pathway? Apoplast pathway में कौन सा ऑब्जर्व नहीं किया जाता? स्टेटमेंट देखिए, the movement is aided by cytoplasmic streaming, यही इसका आंसर हो जाएगा क्योंकि पूछ रहा है नॉट, तो एपोप्लास्ट पाथवे में साइक्लोसिस या साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग नहीं देखी जाती, तो यही इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, नॉट ऑब्जर्व, तो यही ऑप्शन करेक्ट होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which one of the following plant shows vexillary aestivation? तो ये तो आपको पता है वैक्सिलरी किसमें पाया जाता है, पी में, मटर में, आगे पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। तो कहाँ यहाँ देख लीजिए, ऑप्शन देख लीजिए, पाइसम सटाइवम, यही इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। DNA polymorphism form basis, polymorphism ये कहाँ देखने को मिलता है, डीएनटीआर, ये देखने को मिलेगा आपको डीएनए के फिंगर प्रिंटिंग वाले टेक्निक में देखने को मिलेगा डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म। अगला क्वेश्चन देखते हैं, what amount of energy is released from glucose during lactic acid fermentation? तो इसमें तकरीबन छः से सात परसेंट यानी कि लेस देन सेवन परसेंट एनर्जी का रिलीजमेंट होता है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, दो, यानी सेकेंड नंबर वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Identify the correct set of statement. The leaflet are modified into the potential pointed hard thorn in citrus and bougainvillea. ये लीफलेट नहीं होती है कन्वर्ट, तो ये गलत हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख, अगला स्टेटमेंट देखते हैं। Axillary bud from form slender and spiral coiled tendril in cucumber and pumpkin. जो कुकरबिटेसी फैमिली है वहां पर क्या देखने को मिलते हैं, इस तरीके से स्प्रिंग लाइक क्या देखने को मिलते हैं, टेंड्रिल। तो ये correct statement. Stem is flattened and fleshy of Opuntia and modified to perform the function of leaf, ये सही है। जैसे कि कैक्टस जीरोफिटिक प्लांट होते हैं, वहाँ पे फोटोसिंथेटिक जो स्टेम होता है वो मॉडिफाई हो जाता है लीफ में, क्योंकि वो फोटोसिंथेसिस करने लगता है। तो बी एंड सी करेक्ट है, पूछ क्या रहा है, करेक्ट ही पूछ रहा है, तो यहाँ पर आप देख लीजिए बी एंड सी सही है। अच्छा एक और देख लेना, rhizo, Rhizophora shows vertically upward growing root that help get oxygen respiration, ये भी सही है। राइजोफोरा जो होते हैं वो मैनग्रोव के जंगलों में जो दलदली इलाका है वहाँ पर, वहाँ पर क्या होता है राइजोफोरा, और उनमें क्या होती है जो जड़ें होती हैं वो बाहर निकल आती हैं, जिससे कि क्या होता है वहाँ से ये गैसियस एक्सचेंज करते हैं जिनको निमेटोफोर कहते हैं। तो ये डी ऑप्शन भी करेक्ट है। तो कौन सा बी करेक्ट है, सी करेक्ट है, डी करेक्ट है? बी सी डी ये करेक्ट है। एक और देख लेते हैं, suberally growing stem in grasses and strawberry help in vegetative propagation, ये स्टेटमेंट गलत है। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, बी सी डी, और ए वाला इनकरेक्ट है, बी सी डी <clears throat> एक कर, एक इनकरेक्ट है, तो इसके ऑप्शन के हिसाब से कौन सा हो जाएगा, एक करेक्ट हो जाएगा, यानी ये भी करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which one of the following statement can not be connected to predation. Predation में कौन सा कनेक्ट नहीं करता है, तो बोथ द इंटर प्रीडेशन में क्या होता है, ये शिकारी क्या करेगा, एक को खाएगा तो एक को मिलेगा लाभ और एक को मिलेगी हानि, तो पॉजिटिव और नेगेटिव का क्या है, इंटरेक्शन है। तो both the interacting species are negatively impact, both ये कह रहा है दोनों में नेगेटिवली, तो ये गलत है। It is necessary necessity by nature to maintain the ecological balance, यही सही है। ये अगर प्रीडेशन चलता रहेगा तो एक बैलेंस बना रहेगा इकोलॉजी में, तो ये करेक्ट स्टेटमेंट है। It helps to maintaining species diversity in a community, इसको होल्ड कर लेते हैं। चलो अगला देखते हैं। It might lead to existence of extinction of species. अच्छा, इसकी वजह से क्या हो जाएगा, स्पीसीज एक्सटिंक्ट हो जाएगी। और बताना क्या है यहाँ पर, कैन नॉट बी, यानी कि कौन नहीं हो सकता प्रीडेशन में। अच्छा, तो चलिए देख लेते हैं। नेसेसिटी बाय द, ये तो हो सकता है। It help maintaining species diversity in a community, both interacting, यानी कि ये नहीं होगा, ये तो गलत ही हो जाएगा। तो ये पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि दोनों का जो इंटरेक्शन होगा वो पॉजिटिव और नेगेटिव का होगा, ना कि नेगेटिव नेगेटिव। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Given below two statement, statement देखना। Cleistogamous, cleistogamous flower invariably T autogamous. Autogamous यानी कि देखो जो पी प्लांट होते हैं, मटर का जो प्लांट होता है उसके जो सेक्स ऑर्गन है वो क्या होते हैं, ढके होते हैं पत्तों या उनके लीफ से, ठीक है, इसीलिए उनको क्या कहते हैं, क्लिस्टोगैमस। और इसकी वजह से उनमें क्या नहीं हो पाता, क्रॉस पॉलिनेशन नहीं हो पाता। अगला स्टेटमेंट क्या कह रहा है, क्लिस्टोगैमी इज डिसएडवांटेजियस, डिसएडवांटेज है as there is no chance for cross pollination, ये यही अभी बताया था। तो दोनों ही स्टेटमेंट क्या है, करेक्ट है। तो ऑप्शन देखिए, <clears throat> both statement first and second are correct, तो तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Production of cucumber has increase the many fold in recent year, application of which of the following phytohormones has resulted in this increase the yield as hormone is known produce female flower in plant. इसमें जो हार्मोन होगा वो कौन सा होगा, इथाइलिन, क्योंकि ये क्या करता है, प्रोडक्शन ऑफ यील्ड बढ़ा देता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
मैच द फॉलोइंग, यहाँ पर देखिए आयरन जो होता है activates the enzyme of catalase, catalase को एक्टिवेट कर देता है, तो इसका इसके साथ मिल जाएगा। फिर उसके बाद फिर क्या देखते हैं, मैग्नीज, मैग्नीज जो है activates the enzyme of respiration magnesium, ये क्लोरोफिल में देखने को मिलेगा तो रेस्पिरेशन करेगा मैग्नीशियम। तो बी का तीसरा, यहाँ देख लीजिए बी का तीसरा, तो बस ऑप्शन लग गया, फोर्थ ऑप्शन इज करेक्ट। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following never occurring during the mitotic cell division. Mitosis में कभी देखने को नहीं मिलेगा, क्या नहीं देखने को मिलेगा, pairing of homologous chromosome, homologous chromosome में पेयरिंग नहीं देखने को मिलेगी, ये तो यही इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। बाकी सबके सब देखने को तो कॉइलिंग देखने को मिलेगा एंड कंडेंसेशन देखने को मिलेगा, spindle fibre attach to kinetochore ये भी देखने को मिलेगा, movement of centriole toward the opposite pole ये भी देखने को मिलेगा। तो पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा, never occurring during the mitotic cell division. अगला है gaseous plant growth regulator is used in plant to. जो गैसियस प्लांट ग्रोथ है वो रेगुलेटर है, यूज किया जाता है प्लांट में, तो help overcome apical dominance, kill dichotomously weeds in field, speed up mulching process, promote root growth and root hair formation, increase the absorption of surface. यही इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन देखते हैं, which part of fruit labelled in given figure. यहाँ जो ये डायग्राम बना हुआ है ये किसका डायग्राम हो सकता है, ये एप्पल का डायग्राम हो सकता है, ठीक है, या ये नाशपाती का भी डायग्राम हो सकता है। तो आपको याद होगा जो एप्पल होता है या फिर जो नाशपाती होता है उसका जो खाने वाला जो पार्ट होता है वो कौन सा होता है, वो होता है थैलेमस। ठीक है, तो ये पूछ रहा है कि कौन सा सी वाला कौन सा होगा, तो यहाँ देखो ये खाने वाला जो पोर्शन है वो कौन सा है, थैलेमस। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए इज करेक्ट ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, which one of the following will accelerate phosphorus cycle. Phosphorus cycle जो होती है वो सेडिमेंट्री साइकिल है, यानी कि ये जमीन में ही जो फॉस्फोरस होता है वो जमीन से ही रिसाइकिल होके एक साइकिल चलाता है, ये गैसियस साइकिल नहीं है। ठीक है, तो ये किस में आ जाएगा, वीदरिंग ऑफ रॉक, यानी कि जो रॉक है यानी जो चट्टाने हैं उनमें वीदरिंग की प्रोसेस होगी, यानी सॉइलिंग फॉर्मेशन होगी, तभी ये फॉस्फोरस है वो क्या होगी, एक साइकिल क्रिएट करेगा। तो ये ए इज करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। यहाँ मैच द फॉलोइंग करना है। <clears throat> मेटासेंट्रिक क्रोमोसोम, मेटासेंट्रिक में क्या होता है, मिडिल में सेंट्रोमियर होता है, तो ऑप्शन देखिए centromere at the terminal, centromere in the middle forming two equal arm of chromosome. तो मेटासेंट्रिक का ये हो जाएगा तीसरा के साथ। और टीलोसेंट्रिक में क्या होता है, सिर्फ एक ही आर्म होती है क्रोमोसोम में, तो यहाँ देखो सेंट्रोमियर एट टर्मिनल एंड, ये इसका ऑप्शन हो जाएगा। तो चलिए अब मिला के देख लेना, पहले वाले का तीसरा और डी का दूसरा।
पहले का तीसरा और डी का दूसरा, तो ये तीसरा वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब अगला सेक्शन है बी, तो इसमें देखते हैं मैच ऑफ द प्लांट। अच्छा, लाइफ साइकिल से इसके मैच करना है, तो चलिए देखते हैं स्पाइरोगायरा क्या है। स्पाइरोगायरा एक एल्गा है और एल्गा में क्या होता है, हैप्लॉन्टिक या हैप्लॉइड लाइफ साइकिल। तो यहाँ देखिए dominant haploid free living gametophyte, तो स्पाइरोगायरा का कौन सा हो जाएगा, ये सेकंड वाला। इसके बाद फिर साइकस देखते हैं। साइकस क्या है, एक जिम्नोस्पर्म है। जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म यहाँ देखने को क्या मिलेगा, डिप्लॉइड स्पोरोफिटिक कंडीशन मिलेगी डोमिनेंट में। तो यहाँ देखो dominant diploid sporophytic condition vascular plant with highly reduced male and female gametophyte. इसका किसके साथ हो जाएगा, साइकस के साथ। अब यहाँ पर मिला के देख सकते हैं हम। तो देखो जो फ्यूनेरिया है ये एक ब्रायोफाइट है। फ्यूनेरिया क्या है, ब्रायोफाइट। तो यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा, यहाँ पर देखने को मिलेगा हैप्लॉइड कंडीशन। तो dominant haploid leaf gametophyte alternating with partially dependent multicellular sporophyte. तो ये फ्यूनेरिया यानी कि ये ब्रायोफाइट है, तो ये इसके साथ मिला दीजिए। अब लगा दीजिए ए का दूसरा सी का चौथा, ए का दूसरा और सी का चौथा, ये हो गया फोर्थ इज करेक्ट ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। The anatomy of spring wood show some peculiar feature. Spring wood के बारे में पूछ रहे हैं, तो स्प्रिंग वुड कब बनता है? स्प्रिंग वुड में जो जाइलम होता है वो किस तरीके का दिखाई देता है, चौड़ा दिखाई देता है लेकिन लाइट कलर में दिखाई देता है। तो ये कह रहे हैं it is called as early wood, ये सही बात है, सबसे पहले यही बनता है तो इसलिए क्या कहते हैं, सेकेंडरी जाइलम से बनता है तो इसको अर्ली वुड कहते हैं, ये सही है। In spring season cambium produce xylem elements with narrow vessel. ये नैरो वेसल नहीं होती है, ये कैसी होती है, ब्रॉड होती है, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। It is lighter in colour, <clears throat> ये सही है, लाइट इन कलर, कलर में कैसी होती है, लाइट होती है। The spring wood along with autumn wood shows alternate concentric ring forming annual ring, सही बात है। स्प्रिंग वुड और ऑटम वुड दोनों को मिला दो तो एक एनुअल रिंग तैयार हो जाएगी, यानी छः छः महीने में, छः महीने स्प्रिंग वुड और छः महीने में ऑटम वुड, और दोनों को मिला दो तो क्या बन जाएगा, एनुअल रिंग तैयार हो जाएगा, तो ये भी करेक्ट है। It has a lower density, सही बात है, ये कैसी होती है, लोअर डेंसिटी की होती है, जबकि ये ब्रॉड होगी, चौड़ी होगी। तो ये अब ऑप्शन देख लीजिए कौन कौन सा होगा, A C D E, A C D E, कौन सा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, given below two statement on the labelled and अच्छा, Mendel's law independent assortment does not hold good for the gene that are located closely on the same chromosome. तो ये कह रहे हैं कि मेंडल का जो इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट लॉ है वो does not hold good for gene, gene के लिए अच्छा नहीं होता। ये बात सही है, क्योंकि ये क्या है कि जब भी कोई दो जीन आपस में इतने ज़्यादा पास में अगर आ गए और अगर लिंक्ड हो गए तो क्या होगा, इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट नहीं हो पाएगा और जीन क्या नहीं हो पाएंगे या डाइवर्सिटी क्रिएट नहीं हो पाएगी। अगला रीजन क्या कह रहा है, closely related genes assort independently. नहीं, ये बात गलत है। ये जो मेंडल का ये इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट जो लॉ था उसका एक एक्सेप्शन था लिंकेज, जिसमें क्या होता था जीन आपस में लिंक्ड हो जाते थे, जिससे कि इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट नहीं हो पाता था। तो ये पहला ऑप्शन तो ठीक है, लेकिन आर इसका जो रीजन दिया हुआ ये क्या है, गलत दिया हुआ है। ठीक, तो यहाँ देखो A is correct but R is not correct, तो यही ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला दिया हुआ read the following statement on lipid and find out the correct statement बताना है लिपिड के regarding. Lecithin found in plasma membrane, नहीं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में लेसिथिन नहीं पाई जाती। और ये क्या कह रहे हैं, मेम्ब्रेन इज अ ग्लाइकोलिपिड, नहीं गलत है। अगला है saturated fatty acid possesses one or more carbon double bond, यानी कि सैचुरेटेड फैटी एसिड में क्या देखने को मिलेगा, ये कहना है saturated fatty acid possesses one or more, एक या एक से अधिक कार्बन डबल बॉन्ड मिलते हैं। तो सैचुरेटेड फैटी एसिड जो होते हैं वहाँ पर क्या देखने को मिलता है, कोई भी डबल बॉन्ड देखने को नहीं मिलता है, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अगला देखते हैं, गिंगली, gingelly oil has lower melting point hence remain as oil in winter, ये सही है। Lipid are generally insoluble in water but soluble in some organic solvent, सही बात है, जैसे कि अल्कोहल, जैसे कि ईस्टर, इनमें जैसे कि ईथर, इनमें लिपिड या फैट घुल जाता है। तो D is correct. When fatty acid is esterified with glycerol monoglyceride are formed. यहाँ देखो सी एंड डी करेक्ट निकल रहा है, तो सी एंड डी किसमें सही है ये देख लीजिए, सी एंड डी करेक्ट, तो यही ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, पहला वाला ऑप्शन। ठीक है, तो यानी कि ये भी करेक्ट है। तो चलिए एक सौ वन फोर थ्री ये वाला क्वेश्चन देखते हैं। What is the role of large bundle sheath cell found around the vascular bundle of in C four plant. C four plant में जो बंडल शीथ सेल है उसका रोल क्या है ये बताना है। तो चलिए देखते हैं option. To enable the plant to tolerate high temperature, high temperature झेलने के लिए नहीं तो to protect the vascular tissue from high light intensity. अगला कह रहा है the provide to provide the site for photo respiratory pathway, to increase the number of chloroplast for the operation of Calvin cycle. ये इसका करेक्ट ऑप्शन होगा, क्योंकि जो बंडल सीथ होती है सिर्फ वहीं पे ही सी फोर साइकिल में क्या चलता है, सी थ्री साइकिल यानी कैल्विन साइकिल चलती है। तो ये इसका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। In the following palindromic sequence, palindromic base sequence of DNA, which one can be cut easily by the particular restriction enzyme. तो जो पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस होते हैं उनमें हमें क्या होता है, अगर हम फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम पढ़ें तब भी उनका सीक्वेंस वही रहेगा, और दूसरे वाले जो स्ट्रैंड है उसमें भी पढ़ें तब भी वही सीक्वेंस रहेगा। तो देख लीजिए यहाँ पर जी टी ए, तो यहाँ देखो आगे से पढ़िए चाहे पीछे से पढ़िए, या आपको सीक्वेंस याद हो तब भी आपका बन जाएगा। In the following palindromic base sequence of DNA which one can cut easily by particular restriction endo या रेस्ट्रिक्शन एंजाइम। तो यहाँ देखो जो, जो भी पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस होते हैं उनको आप आगे से पढ़िए चाहे पीछे से पढ़िए, एक जैसा आपको सीक्वेंस देखने को मिलेगा। तो यहाँ देखिए, या तो आपको इनके सीक्वेंस याद हो, पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस जो कि रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस कट लगाता है कहाँ पर, तो यहाँ देखो जी ए ए टी टी सी, तो यहाँ पर देखो जी ए ए टी टी सी सी, चाहे यहाँ से पढ़िए चाहे यहाँ से पढ़िए, तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, fourth is correct option. The entire fleet of buses in Delhi were converted to CNG from diesel. Delhi में बसों को टोटली कन्वर्ट कर दिया गया सीएनजी में, किससे, डीजल से। In reference to this which one of the following statement is false, कौन सा स्टेटमेंट गलत है ये बताना है। तो चलिए देखते हैं। It is cheaper than diesel, ये तो सही है। It can not be adulterated like diesel, ये मिक्स नहीं होता है या किसी दूसरे सब्सटेंस से मिक्स, मिक्सेबल नहीं होगा। It can, और अगला ऑप्शन है C N G burns more efficiently than diesel, C N G आसानी से मोर फ्रिक्वेंटली जलती है, किसके मुकाबले, डीजल के मुकाबले। अगला ऑप्शन है the same diesel engine is used in C N G buses making the cost of conversion low.
इसकी कन्वर्जन जो कॉस्ट है वो लो है किसकी, सीएनजी बसेस की। तो चलिए ये ऑप्शन आप किसी और चैनल पर आप देख सकते हैं, इसका ऑप्शन सही मुझे नहीं पता। चलिए ये ऑप्शन छोड़ देते हैं, ये क्वेश्चन छोड़ देते हैं 145। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Addition of more solute in given solution will. अच्छा, कहीं पे भी क्या करें, ऐड करें अगर मोर सॉल्यूट, यानी मोर सॉल्यूट, बहुत ज़्यादा सॉल्यूट को अगर आप ऐड करेंगे तो क्या देखने को मिलेगा, make its water potential zero, नहीं, not affect the water potential at all, raise its water potential, lower its water potential. जब अगर आप किसी सॉल्यूशन में सॉल्यूट मिला रहे हैं तो वहां पर क्या हो रहा है, वाटर का पोटेंशियल क्या हो रहा है, कम हो रहा है, क्योंकि सॉल्यूट का कंसंट्रेशन ज़्यादा है। तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, lower its water potential. Transposons can be used during which one of the following. तो जो ट्रांसपोजोन होते हैं वो किस लिए यूज किए जाते हैं, जीन साइलेंसिंग के लिए यूज किए जाते हैं, जो कि ट्रांसपोजोन की डिस्कवरी किसमें हुई थी, मक्का में, ठीक है। अगला है, while explaining intraspecific interaction of population, positive sign assign for beneficial interaction, negative sign assign for detrimental interaction and zero neutral interaction. अच्छा, ये इन्होंने इन साइन के बारे में बता दिया। क्या बताना है, which of the following interaction can be assigned positive for one species and negative for another. तो ये अभी इसके पहले भी क्वेश्चन आया था, उसका ऑप्शन भी क्या था, प्रीडेशन। प्रीडेशन यानी कि जो शिकारी शिकार करते हैं तो एक को फायदा यानी पॉजिटिव, एक को घाटा यानी नेगेटिव। तो कौन सा हो जाएगा, प्रीडेशन, यानी कि थ्री ऑप्शन या थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। If a geneticist used blind approach for sequencing the whole genome of an organism followed by assignment of function to different segments, the methodology adopted by him is called as. इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं सीक्वेंस एनोटेशन, ठीक है, ये एक टेक्निक का क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following occurring due to the presence of autosome linked dominant trait. अब यहाँ पर ऑटोजोमल कौन सा बताना है, डोमिनेंट। तो ऑटोजोमल यानी कि एक से लेके बाईस क्रोमोसोम पर होना चाहिए। तो यहाँ पर आप देखो हीमोफीलिया जो है वो एक एक्स लिंक्ड डिजीज वाला है, तो इसको हटा दीजिए। अब इसके बाद जो थैलेसीमिया ये रिसेसिव का है, सिकल सेल अनीमिया ये रिसेसिव का है, जबकि पूछ किसका रहा है, डोमिनेंट का, तो कौन सा हो जाएगा, मायोटोनिक डिस्ट्रॉफी, ठीक है, फोर्थ इज करेक्ट ऑप्शन। चलिए Last two question, which of the following statement with respect to endoplasmic reticulum is incorrect? Endoplasmic reticulum के रिगार्डिंग कौन सा गलत है? In prokaryotes only R E R present. जो प्रोकैरियोट्स हैं उनमें सिर्फ रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पाया जाता है, ऐसा तो नहीं है। S E R smooth endoplasmic reticulum are the site for lipid synthesis, ये सही है। R E R rough endoplasmic reticulum has ribosome attached to E R, सही बात है। S E R smooth endoplasmic reticulum is divides is devoid of ribosome, मतलब जो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है उसमें राइबोसोम नहीं पाया जाता, ये सही है। तो इसके बाद अगर हम देखें इनकरेक्ट पूछा हुआ है तो कौन सा गलत है, तो ये पहला वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, गलत, क्योंकि प्रोकैरियोट्स में एस ई आर भी मिलेंगी और आर ई आर भी मिलेंगी। Tegmina in cockroach arise from, tegmina जो होता है वो मीजोथोरेक्स वाले पार्ट से निकलता है जो कि इसको प्रोटेक्शन देता है। पर आपके जो बॉटनी वाला जो जितना भी क्वेश्चन है वो कंप्लीट करा दिया है। आई होप आपको सेशन पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। धन्यवाद।